कि Mujhe Mera Gaon Yaad aata hai। गांव की वो पगडंडियाँ, गांव के वो खेतों के रास्ते जिन पर चलकर हम स्कूल जाया करते थे, रास्ते का वो जंगल भरा सफ़र जहां अकेले जाते हुए डर लगता था, लेकिन आज अगर हम देख रहे हैं वो जंगल कट गए, वो पगडंडियां रास्तों में बदल गई, रास्तों से आज वहाँ रोड बन गए, गाड़ियां वहाँ पर सपाट तरीके से दौड़ रही हैं। इस पिछले 10 से 20 सालों में जो हुए परिवर्तनों में हमने देखा कि वो गांव खोसे गए, आज वो गांव एक नगर का रूप लेने लगे और देख रहे हैं कि गांव अपनी पहचान खोने लगे हैं। इसलिए आज भी हमें अपने गांव के वा-, वर्तमान स्वरूप को, जो प्राचीन स्वरूप था, उसे जिंदा रखने की आवश्यकता है। उन परंपराओं को, उन रिश्तों को, उन रीति रिवाजों को आज भी हमें अपने साथ लेकर अगली पीढ़ी तक पहुंचाने का काम करना है। इसीलिए ये GaonVani स्टूडियो आपको इस रविवार विशेष कार्यक्रम में आओ लौट चले गांवों की ओर थीम के साथ यही चीज़ें आपको दिखाने का काम कर रहा है, जिससे कि हम अपने प्राचीन गांवों को जो हम आज छोड़ आए हैं शहरों की ओर आने के साथ में, तो उन्हें हम देखें। जब भी हमें वक्त लगे तो एक बार हम अपने गांवों की तरफ जरूर लौटें और जो विकास हम गांव के लिए आज कर सकते हैं वो हम जरूर करें। धन्यवाद।